नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण खबर है, UPTET 2021 का परीक्षा शेड्यूल आयोग के द्वारा जारी कर दिया गया है और 28 नवंबर 2021 को इसका एग्ज़ाम कराया जाएगा और यह फॉर्म 7 अक्टूबर से भरे जाएंगे। 4 अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। पूरा डिटेल यहाँ पे एग्ज़ाम शेड्यूल का आयोग के द्वारा जारी कर दिया गया है। तो आइए जो है देखते हैं ये पूरा डिटेल आप लोग जो है कि कब से इसका नोटिफिकेशन आ रहा है और कब इसका फॉर्म भरा जाएगा और एग्ज़ाम डेट तो आपको पता ही है 28 नवंबर को पहले भी प्रस्ताव भेजा जा चुका था आयोग को। तो 28 नवंबर को ही दो पालियों में, यानी कि जो प्राइमरी टेट होता है और जूनियर टेट, दो पालियों में कराया जाएगा 28 नवंबर को। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। तो आइए देखते हैं, ये आप जो है परीक्षा शेड्यूल देख सकते हैं आयोग के द्वारा 27 सितंबर को जारी किया गया है और इसमें विज्ञापन का लिखा हुआ है प्रकाशन क्रमांक संख्या पहले में देखेंगे तो विज्ञापन का प्रकाशन होगा 4 अक्टूबर 2021 को, यानी कि 4 अक्टूबर को यूपी टेट का विज्ञापन आपको देखने को मिलेगा। और ऑनलाइन आवेदन के लिए रजिस्ट्रेशन जो शुरू होगा वह 7 अक्टूबर 2021 से शुरू होगा, यानी कि 7 अक्टूबर से आप UPTET 2021 का फॉर्म भर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि होगी 25 अक्टूबर 2021 और आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि है 26 अक्टूबर 2021। ये हो गया डिटेल। अब जो है मेन पॉइंट आप जो है देख लीजिए यहाँ पे कि एग्ज़ाम इसका कब कराया जाएगा। तो उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि यूपी टेट 14 नंबर पॉइंट पे है कि exam date है 28 नवंबर 2021। प्रथम पाली में प्राथमिक स्तर का टेट कराया जाता है जिसमें टाइमिंग है 10 से 12:30, यानी कि 2.5 घंटे का ये पेपर होगा प्राइमरी टेट के लिए। और सेकेंड पाली में आपका उच्च प्राथमिक स्तर का टेट कराया जाएगा जो कि 2:30 बजे से 5 बजे तक ये एग्ज़ाम होगा, यानी कि 2.5 घंटे का दोनों पेपर होगा। जो लोग दोनों जो लोग भरेंगे उनका जो है आपका 10 से है साढ़े बारह प्राइमरी टेट और 2:30 बजे से 5 बजे तक है जूनियर टेट। और उसके बाद आपका परीक्षा, लिखित परीक्षा के उपरांत उत्तरमाला यानी कि आंसर की वेबसाइट पर जारी करने की तिथि भी दे दी गई है 2 दिसंबर 2021, यानी कि 2 दिसंबर को आयोग के द्वारा इसका आंसर की भी जारी कर दिया जाएगा और रिजल्ट भी जारी करने की जो है आपको यहाँ पे डेट दे दी गई दे दी गई है। 20 नंबर पॉइंट पे आप देख लीजिए यहाँ पे कि विषय विशेषज्ञ की रिपोर्ट को सम्मिलित करते हुए संशोधित उत्तरमाला के अनुसार मूल्यांकन करा के परीक्षा फल घोषित करने की तिथि है 28 दिसंबर 2021। यानी कि जो भी उत्तरमाला में पहले जो आयोग जारी करेगा उसमें कुछ त्रुटियां होंगी, फिर बाद में आपसे आपत्ति ली जाएगी, आपत्ति को पूर्ण रूप से फिर दे करके फाइनल आंसर की जारी की जाएगी। उसके बाद जो रिजल्ट जारी किया जाएगा 28 दिसंबर 2021 को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा यूपी टेट का। तो यानी कि आपको पहले भी बताया जा चुका है 51,000 नई वैकेंसी इसके थ्रू आने वाली है। उससे पहले आपका टेट ये आयोजित कराया जा रहा है। जैसे ही टेट आपका 28 दिसंबर को इसका रिजल्ट आ जा रहा है, उसके बाद आपको प्राथमिक स्तर यूपी प्राइमरी के लिए जो है इक्यावन हज़ार की जो वैकेंसी अभी जो है आने वाली है उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, जो लोग टेट क्वालिफाई होंगे या सी टेट क्वालिफाई होंगे। इसके लिए मैं बता दूं कौन-कौन अप्लाई कर सकता है अभी टेट के लिए। तो जो लोग बीएड सेकेंड ईयर में होंगे, अपीयरिंग में होंगे, तो वो अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट ईयर वाले इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और जो लोग बीटीसी या डीएलएड फोर्थ सेमेस्टर में होंगे वो अप्लाई कर सकते हैं यूपी टेट के लिए। तो जो लोग केवल अपीयरिंग अभी इनका फाइनल ईयर लास्ट सेमेस्टर होगा वो अप्लाई कर पाएंगे, बाकी फर्स्ट ईयर वाले इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो ये जो है ध्यान रखिएगा। जैसे ही आपको विस्तृत विज्ञापन आएगा वो भी आपको सूचित किया जाएगा। चार अक्टूबर को इसका विस्तृत विज्ञापन आपको देखने को मिलेगा और सात अक्टूबर से आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। और इसके बाद न्यू वैकेंसी है इक्यावन हज़ार, यानी कि इसी के आधार पे आपको इक्यावन हज़ार वैकेंसी भी देखने को मिलेगी चुनाव से पहले ही जस्ट। तो आप लोग जो है तैयारी करते रहें। एग्जाम इसका 28 नवंबर को आयोजित कराया जाएगा। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण सूचना आप लोगों को उपलब्ध कराना था। तो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको पहले मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।